Franklin India smaller companies fund latest addition to the mutual funds जिन्होंने स्मॉल कैप कैटेगरी के फंड्स जिन्होंने अपने इनफ्लोज पे रेस्ट्रिक्शन लगा दी है। कितना लगाई है? लमसम पे एसआईपी पे, क्योंकि एसआईपी पे तो रेस्ट्रिक्शन है, यहाँ पे इन्होंने लमसम पे भी रेस्ट्रिक्शन लगाई है और प्लस लमसम को लिमिट कर दिया है। कई जो स्कीम्स है वो लमसम पहले बंद करती थी, फिर एसआईपी रहता था, फिर एसआईपी पे रेस्ट्रिक्शन लगती थी। अब यहाँ पे एसआईपी लमसम तो बंद हो ही रहा है, एसआईपी भी रेस्ट्रिक्ट हो रहा है, प्लस लमसम कुछ स्कीम्स हैं जिन्होंने लमसम को रेस्ट्रिक्ट करके अभी भी ओपन रखा है, तो उसको मैं अच्छा मानता हूँ। कहीं ना कहीं सेबी की तरफ से ही डायरेक्शन आ रहा है और कहीं ना कहीं ऐसा भी लग रहा है कि अब लगभग सारे स्मॉल कैप फंड्स जिनका भी थोड़ा सा भी साइजेबल एसेट है, उनका जो उसकी एसआईपी है वो रिस्ट्रिक्ट हो जाएगा स्मॉल कैप के अंदर और धीरे धीरे मिड कैप के अंदर में भी ये होगा और जो लमसम है वो तो क्लोज हो ही जाएगा। Franklin India smaller companies fund जो कि small cap fund है फ्रॉम फ्रैंकलिन, काफ़ी पुरानी स्कीम है, बारह हज़ार करोड़ का इनका एयूएम है, तो ठीक ठाक सा एयूएम भी हम इसको कह सकते हैं, क्योंकि अभी तो देख रहे हैं कितना बड़ा बड़ा एयूएम वाले small cap fund हमें दिख रहे हैं, इसलिए ठीक ठाक सा कह सकते हैं। आज से पाँच साल पहले बहुत बड़ा एयूएम इसको कह सकते थे, लेकिन अभी बड़ा नहीं, मिड साइज एयूएम हम कह सकते हैं small cap fund की कैटेगरी में भी। अच्छे रिटर्न्स भी काफ़ी लॉन्ग टर्म में, काफ़ी लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छे रिटर्न्स बना के इन्वेस्टर्स को इस स्कीम ने दिए हैं। अगर हम बात करते हैं लमसम रेस्ट्रिक्शन की, तो पूरी तरीके से क्लोज नहीं किया गया है इसके अंदर रेस्ट्रिक्शन, इसके अंदर रेस्ट्रिक्शन घटा के कर दिया गया है two lakh rupees per month per PAN. दो लाख रुपए तक हर महीने आप लमसम इन्वेस्टमेंट कर सकते हो इस स्कीम के अंदर में। किसी किसी के लिए ये बहुत हो सकता है कि हाँ बहुत बड़ा अमाउंट है, दो लाख रुपए तो ठीक ही है, लमसम इतना तो कर ही सकते हैं, लेकिन कई लोगों के लिए बहुत कम है। दो लाख रुपए महीना कुछ नहीं है उनके लिए लमसम इन्वेस्टमेंट के लिए, तो ये चीज़ है। बट मेजॉरिटी में जो रिटेल ऑडियंस है उनके लिए तो दो लाख रुपया काफ़ी है महीने का लमसम, अगर इन्होंने रूट खोला छोड़ा हुआ है तो दो लाख रुपए हर महीने उस तरीके से डाल सकते हैं। प्लस फिफ्टी थाउजेंड, पचास हज़ार रुपये पे रेस्ट्रिक्ट कर दिया है, निपॉन ने भी पचास हज़ार पे रेस्ट्रिक्ट किया है and Franklin India smaller companies fund ने भी पचास हज़ार, fifty thousand rupees per month per PAN की एस I P पे लिमिट कर दिया है। अगर आप वीकली एस I P करना चाहते हो साढ़े बारह हज़ार रुपये महीने के डाल सकते हो। अगर फिफ्टीन डेज़ वाली एस I P चलाना चाहते हो तो twenty five thousand rupees per fifteen days पे जाएगी आपकी। अगर तीन महीने वाली चलाना चाहते हो तो वन पॉइंट फाइव लाख हर थ्री मंथ पे इन्वेस्ट कर सकते हो, जैसी चाहो उसके अकॉर्डिंग, लेकिन मंथली कैलकुलेशन इसका फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ के अकॉर्डिंग ही चलेगा। Lump sum two lakh rupees per PAN per month and S I P fifty thousand rupees per PAN per month इन्होंने रेस्ट्रिक्ट करके रखा हुआ है। तो अगर आपका इससे ज़्यादा एस I P जा रहा था अभी तक इस स्कीम के अंदर में, तो अब वो नहीं जाएगा। चाहे दूसरी स्कीम से स्विच इन करो इसके अंदर में, या फिर फ्रेश इन्वेस्टमेंट करो, या पुरानी एसआईपी लमसम, पुरानी एसआईपी चल रही है लमसम पहले से भी कर रखा है अब करना चाहते हो, या फिर नई सब चीज़ें कर रहे हो, लेकिन सब इस लिमिट के अंदर में ही होगा। हमने देखा आधे, लगभग आधे म्यूचुअल फंड कंपनीज ने स्मॉल कैप कैटेगरी में अपनी रेस्ट्रिक्शन लगा दी है और आईसीआईसीआई ने तो एक साथ स्मॉल एंड मिड दोनों में लगा दी है। ज़्यादा नहीं, बस अभी से दो साल हम पीछे जाते तो हमें देखने को मिलता सिर्फ एक स्कीम थी S B I small cap fund, जो कि स्मॉल कैप कैटेगरी में ऐसी थी जिसने अपने एस I P पे रेस्ट्रिक्शन लगा के रखा था। और अब देखो एक दो साल में ही ऐसा हाल हो गया, खासकर पिछले एक साल की रैली के कारण और सेबी के तरफ से फोर्स करने के कारण कि लगभग हर स्कीम अब धीरे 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 करके एसआईपी पे रेस्ट्रिक्शन लगाई जा रही है। आप लोग पूछ रहे थे ना कि सब लोग इन्वेस्ट करना शुरू कर दे तो क्या होगा, सब लोग कर भी नहीं रहे, दस पंद्रह परसेंट ही जनता इन्वेस्ट कर रही। तो देखो mutual funds का ये हाल हो रहा है कि इनफ्लोज पे रेस्ट्रिक्शन लगाना पड़ रहा है। तो सब लोग अगर इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर दे तो क्या होगा, इसी से आप अंदाजा लगाओ कितनी सारी परेशानियां खड़ी होंगी।